uttarakhand में भ्रष्टाचार कम होने का नाम नहीं ले रहा है। विधानसभा से लेकर अस्पतालों तक भ्रष्टाचार का बोलबाला है। नेताओं और बड़े अधिकारियों से लेकर छोटे अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। वहीं अब धामी सरकार के एक कैबिनेट मंत्री ने एक अस्पताल में भ्रष्टाचार होने की आशंका जताई है। मंत्री जी ने बाकायदा भ्रष्टाचार की जांच के लिए कमेटी का गठन भी कर दिया है। दरअसल ये पूरा मामला Dehradun के छावनी परिषद अस्पताल से जुड़ा है। यह अस्पताल कोरोना काल के समय एमएलए और एमपी फंड और कई संस्थाओं की मदद से बनवाया गया था ताकि स्थानीय लोगों को इसका लाभ मिल सके। लंबे समय अस्पताल को लेकर शिकायतें मिल रही थी। इन्हीं शिकायतों को लेकर कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी अस्पताल में पहुंचे, जहां उन्होंने व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान उन्हें पता चला कि अस्पताल को कैंट बोर्ड और अस्पताल प्रशासन ने केवल पैंसठ हजार की लीज पर किसी प्राइवेट संस्था को दिया गया है। गणेश जोशी ने कहा कि इतना बड़ा अस्पताल है, इसमें ऑक्सीजन प्लांट भी लगा है, लेकिन मात्र पैंसठ हजार में लीज पर दिया गया है, जो कि दर्शाता है कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ है।
सरकार की मदद से अपने एमएलए फंड के द्वारा, एमपी फंड के द्वारा और कई संस्थाओं का सहयोग लेकर वहाँ पर एक बढ़िया हॉस्पिटल हमने बनाया था और इस उम्मीद के साथ बनाया था कि इसका लाभ इस क्षेत्र की जनता को मिले। लेकिन इनकी नेग्लिजेंसी के कारण क्या समझौता किसी संस्था के साथ इन्होंने किया और तिरसठ हज़ार रुपये महीने पर जैसे मुझे बताया गया, इतना बड़ा सेटअप, अगर आप दो कमरे का कोई छोटा सा क्लिनिक देते हैं तो उसका भी एक लाख में किराया यहाँ पर लिया जाता है। कि सौ बेड का हॉस्पिटल जिसमें वेंटिलेटर आदि सारी सुविधाएं, ऑक्सीजन बेड, ऑक्सीजन प्लांट सारा हमने लगा रखा है।
उन्होंने कहा कि सीएमओ के नेतृत्व में एक विशेष कमेटी का गठन किया गया है, जो जल्द ही सरकार को रिपोर्ट सौंपेगी। यदि अस्पताल में कोई धांधली हुई होगी तो उसका हर्जाना भी अस्पताल को ही भुगतना होगा।
मैंने सीओ कैंट को निश्चित कर दिया है कि और सीएमओ की अध्यक्षता में हमने एक कमेटी बना दी है। अट्ठाईस तारीख तक हमें इसके परिणाम चाहिए। अगर जनहित में कार्रवाई नहीं होगी तो हम इसकी रिकवरी कैंट बोर्ड हॉस्पिटल से करेंगे, क्योंकि ये पैसा हमने यहाँ की जनता के लिए दिया है, किसी को किराए में देने के लिए या ठेके देने।
सौ बेड वाले इस अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट भी लगा है। इतने बड़े अस्पताल को केवल पैंसठ हजार रुपए में लीज पर दिया गया है, तो ऐसे में सवाल उठना भी लाजमी है। फिलहाल अस्पताल को लीज पर दिए जाने को लेकर जांच कमेटी का गठन कर लिया गया है, लेकिन सवाल ये भी है कि एमएलए और एमपी फंड से अस्पताल को बनाया गया तो आखिर कैसे बिना सरकार के परमिशन के अस्पताल को लीज पर दे दिया गया। Punjab kesari tv के लिए Dehradun से आशीष रमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।